हलो दोस्तो हलो हलो आप सब लों को फिर से एक नेवड में सौकत है दोस्तो तो दोस्तो आप सब लों को याद होगा हमने पिछले वीडियो में एक न्यू वर्ड बनाये था और हम लोगों को पहले पहले दिन में आईरेन मिल गया था और हमने आईरेन का टूल्स भी बनाये थ दोस्तों तो वीडियो जो है काफी जादा इंट्रेस्टिंग होने वाले दोस्तों तो चलिए जल्दी से जल्दी वीडियो को शूरू करते हैं तो दोस्तों उधर से मैं भागते भागते काफी जादा दूर आ गया दोस्तों फिर भी मेरे को एक भी विलेज भी नहीं मिला है बीच में बड़े बड़े जंगल भी आ ग Thom 5 दोफ उदर से में और आइसे भागते भागते निकल गया दोस्तों तो इदर तोड़ा सा प्लेइंट जेका मेरेको मिला है लेकिन फिर भी मेरेको एक वीयज नाजर नहीं आए दोस्तों और मेरे पस बय्ट भी नहीं है दोस्तों तो कैसे भी करकर है तो मेरे को बैट बनाना पड़ेगा ने तो एक विलेश डूनना पड़ेगा तो दोस्तो जैसे कि अब इदर देख सकतो मेरे को मिल गया दो शिप अभी मैं इसको कट करने वाला हूँ और मेरे को मिल जाएगा वूल जैसे का अब देख सकतो मेरे को वूल मिल गया अब यह जैसे ही फिर से खाएगा फिर से इसके वूल आ जाएगा दोस्तो अब देख सकतो फिर से इसमें वूल आ गया अभी मेरे को मिल गया चार वूल अभी मुझे जितना वूल मिलता है मैं अतना वूल को इदर कलेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों लेकिन तीन वूल काफी है मतलब एक बैट बनने के लिए तो दोस्तों जैसे कि आप इदर देख सकते हूँ रात हो जाने वाले है दोस्तो लेकिन फिर भी मेरे को ये घ्यार नज़र नहीं आया दोस्तो तो फिर से आज का रात मेरे को ये इस चेव में ही विताना पड़ेगा अबी मैं इस केव के अंदर जाता हूँ अब देख सकते हूँ इदर एक लावा है तो सबसे पहले इस लावा को मैं बंद कर देता हूं और बंद करकर इसके अंदर चलता हूं तो यह किया बंद तो दोस्तो अगर लावा के उपर अगर गिरेंगे तब आप मर जाएंगे तो इसलिए लावा से आप पूलों को बच कर रहना पड़ेगा और पीचे से जॉंब इस भी आ सकते हैं दोस्तों तो सबसे पहले मैं इस जगह को कवर कर देता हूं ताकि कोई अंदर ने है वाप है तो मैं इसको स्टोन से कवर कर देता हूं दोस्तों तो दोस्तों जैसे कि आप इधर देख सकते हो तो इदेर मैं पूरे को पूरे इस जगह को गवर कर दिया और मेरे को मिल गया iron अभी मैं जितना iron मिलता हुँश सारा iron को collect कर लेता हूँ दोस्तों और इस iron को smelt भी कर देता हूँ और फिर से हम iron से और ज़्यादा tools बनाएंगे तो दोस्तों उदर से मैंने काफ़ी जदा iron को collect कर लिया दोस्तों आप देख सकता हूँ 9 iron वो और मेरे को मिला अभी मैं इसको iron को smelt करने वाला हूँ और मेरे को मिल जागा iron और हम उससे बनाएंगा iron का tools तो दोस्तो आइरेन को अभी स्मेल्ट होने देते हैं अभी मैं तोड़ा सा माइनिंग कर लेता हूं क्योंकि मैं बाहर तो जाने सकता है क्योंकि अभी रात चल रहा है तो इसलिए मैं माइनिंग करता हूं हो सकता हम लोंको और जदा आईरेन मिल सकता है जब तक आईरेन स्मेल्ट ने हो जाथा तब तक हम तोड़ा सा माइनिंग कर लेता दोस्तों तो दोस्तो जैसे कि आप इदर देख सकतो हो इदर पूरे को पूरे जो आईरेन है पूरे को पूरे स्मेल्ट होगी है दोस्तो जैसे कि आप इदर देख सकतो हो 16 आईरेन मेरे को मिल गया दोस्तो तो टोड़ासा और माइनिंग कर लिया था तो मैं अरको और जद आईरेन मिल था अभी आप देख सकते हो, पूरे को पूरे 22 आईरेन अगर मिल जायागा तो सब्सक्रायरे कज्क्राया अपना सकता हूं जो अपन के तो सब्सक्राइब से कर देख सकता हूं, तो दोस्तों आज गाइश से भी करकर मैं एर विलेस पको टून करी मिलेंगा, दोस्तो आभी मैं आप लोगों को देख सकता हूँ इधर सुबह भी हो गया है दोस्तो तो अभी मैं कैसे भी करकर विलेज डूंडने के बाद ही आप लोगों से मिलता हूँ दोस्तो तो दोस्तो जैसे का अप इधर देख सकता हूँ फिर से रात हो गया दोस्तो लेकिन मेरे प देख सकते इदर पूरी को पूरी जो धरती एक टाइप का मतलब छोड़ दिया है तो यह केव टाइप का है दोस्तों इदर भी आप माइनिंग कर सकते हो इदर क्याना आप लोगों को काफी जादा खत्रा रहेगा क्योंकि इदर क्याना जब रहात होगा तो पूरी को पूरी पहले इदर नहीं जाना है क्योंकि आपके पास सही से अगर आर्मर रहेगा आईरेन का आर्मर भी रहेगा चलेगा दोस्तों आईरेन का आर्मर अगर पूरी को पूरी सेट है तो आप चल सकते हो लेकिन इदर आप लोगो काफी ज़दा खत्रा रहेगा दोस्तों लेकिन पह जी अभी आप लोगों दिखाने वाला हो तो दोस्तों जैसे के आप देख सकतो यह एक नेधर का पॉर्टल है दोस्तों मतलब तूट गया है तो देख सकतो दोस्तों यह है मैगमा ब्लॉक आगर इसके ऊपर अगर आप चड़ेंगे तो आप लोगों को डैमेज होगा तो इसक मेरा जाओंगा मेर जाओंगा मैं मर गया मर गया अब यार एक जॉंपी ने पूरे को पूरे मारी दिया दोस्तों मैं आयरें आर्मर अगर बना लेता तो का उतना ज्यादा डैमेज नहीं होता अभी मेरे खेल्ट से मैं जी दर आया उधर मतलब पहले जीदर स्पॉन वह देख लिए होंगे तो आप लोगों पता चल गया होगा मैं इदर ही पहले स्पाउन हुआ था तो फिर से हम लोगों को नियूर से स्टार्ट करना पड़ेगा दोस्तों कि मैं उदर नहीं जा सकता क्यों कि मैं काफी जादा दूर चलिए ताभी फिर से मेरे को पेड़ काटना मैं ने इख़्ट करना पड़ेगा अब जितना भी सामार में इस खटा किया वह सारे सापन मेरे को फिर से लूट लिया दोस्तो एक टाईब का तो दोस्ता अभी तो मेरे को समझ में नहीं आँ आर अभी मैं क्या करूं क्योंकि अभी विलेज भी ढूंडना पड़ेगा अभी जॉंबिस भी आ जाएंगा जब रात हो जाएगा फिर से मेरे को जितना भी सामान मेंने एकटे किया फिर से एकटे करने पड़ेगा फिर से काफी ज़्यादा पेड़ काटना पड़ेगा तो काफी ज़्यादा मेहनत हो ग्या दोस्तों इस बात के लिए एक लाइक नाइक बंधा है दुस्तों जल्दिiston यह चाहूंख धूर लेकिन दूस्तों मैं हार तो नहीं मानने के लिए सुझान और Hungary सेilटा ग्योज कर ने के लिए हूँ 되어 दोस्तों उद्र से बागते-बागते में काफी ज़ादा दूर आगये दोस्तों लेकिन मेरे को एक भी विलेज जो है नजर नहीं आया लेकिन इदर आप सामने देख सकता हूँ इधर फिर से एक नेदर पॉर्टल है दोस्तों साइद यह वही नेधर पॉर्टल हो सकता है और मेरे सामान जितना भी मैंने खुए वह सारे के सारे सामान भी मेरे को मिल सकता है दोस्तों लेकिन लेकिन यह वह वाला नेधर पॉर्टल नहीं है दोसरा पॉर्टल है दोस्तों मैं एक सेकंड के लिए बह Magma Block का जो भी Damage है वो भी मेरे को नहीं हो पाए जैसे का आप इदर देख सकते हो दोस्तों इदर एक Gold का Block है दोस्तों तो वो भी हम ले लेंगे हमेसा इदर एक Chest रहेगा दोस्तों उदर हम लोगों को मिलेगा Gold का मतलब कुछ Gold का सामान वगर मिल जाएंगे Gold का Pickax और Gold का Sword कुछ Gold का सामान मिलेंगे दोस्तों तो सबसे पहले मैं इदर एक Chest ले ढून लेता हूँ आप और इदर सामने आप देख सकते हैं इदर एक Village भी है उदर भी जाएंगे अम बाद में Village जाएंगे दोस्तों तो सबसे पहले हम ढूनडेंगे एदर एक Chest मिलेगा तो उस Chest को हम पहले से लूट लेंगे तो दोस्तों जैसे कि आप इदर देख सकते हो इदर है वो Chest तो मैं सबसे पहले देख लेता हूँ इसमें क्या क्या है तो दोस्तो जैसे के अब इदर देख सकतो इदर एक golden का sword है और 10 golden का carrot भी है दोस्तो और iron ingot भी है दोस्तो जैसे के अब इदर देख सकतो ये है iron ingot तो मैं जितना भी सामान है वो सारे के सामान इदर से लेकर चल जाओंगो दोस्तो और एक village में चल जाओंगा और आज के लिए क्याने मैं उदरी एक response पॉइंट भी लगा दूंगा ताकि मैं अभी फिर से मरूंगा तो उदरी मैं इसमें spawn हो जागा मतलब मैं फिर से मैं जीदर मैं spawn हुआ उदर मैं नहीं spawn हूँगा अभी मैं इदर सबसे पहले मैं एक रेटोनगा और उस बैट में मैंरी इसमेत प्वोइन लागा दूंगा दूस्टों तो सबसे ही मुण जाता हूं ऊबसे पहले मैं आपी सो जाता हूं तक वह मैं जूंने की निल्टर पोई मैं सटरी दिया था लेकिन मैं अभी उसको अभी लेने नहीं वाले सुझ कि वह क्याना काफी ज़़्ाबहों टैम लग गया मतलब यह को डूढ बागता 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 बहुत टैम से भाग रहा था दोस्तों लेकिन मेरे को विलेज जो है नाजर नहीं आया मतलब नाजर नहीं आया दोस्तों तो आप जाकर मेरे को विलेज जो है नाजर आया अभी देख सकते इस चेस्ट में सामान भी काफी जदा है लेकिन मैं अभी नहीं लेने वालों मैं बाद में इसको ले लूँगा तो दोस्तो काफी ज़ादा मेहनत लग गिया तो इस विलेज को डूणने के लिए तो इसी बात के लिए एक लाइक हो जाए तो दोस्तो आज का वीडियो इधर ही खतम होता है तो अगर आप लों को पसंद आए तो ज़ल दी से जाओ लाइक करो आओ और आप इस चैनल में नहीं तो सब्सक्रेब करना बिलकल भी मत बूलना दोस्तो और सब्सक्रेब करकर साथ में बेल अकन को भी प्रेस करके रखना दोस्तो तो दोस्तो काफी ज़ादा मेहनत लगी है इस विलेज को डूणने के लिए तो ज़ल दी से जाओ लाइक करो और आज के वीडियो हम इधर एंड करते हैं तो मिलता अगले वीडियो पे दोस्तो तब तक लिए अपने ख्याल रखेगा अलवीदा